नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने भी टायरों में टायर्स की रेटिंग लिखी हुई देखी होगी कि टायरों में लिखा हुआ है 165 ऑब्लिक 80 आर 15 16 कुछ भी लिखा हुआ रहता है। लेकिन दोस्तों हमें जो है जनरली पता नहीं होता कि उन सब मतलब उन सब चीजों का एक्चुअल मतलब क्या है। तो दोस्तों इस वीडियो में जो है मैं आपको प्रैक्टिकली समझाने वाला हूं कि जो रेटिंग्स लिखी होती है 165 उसका मतलब क्या है, 80 उसका मतलब क्या है, आर फोर्टीन फिफ्टीन उसका मतलब क्या है। तो बिना किसी देरी के चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जनरली जो है टायर रेटिंग्स छह कैरेक्टर्स की होती है। अब दोस्तों जरूरी नहीं है कि वो छह कैरेक्टर्स की ही हो, वो सात कैरेक्टर्स की भी हो सकती है, लेकिन दोस्तों 97% percent of the time, 95% of the time आपको जो है वो छह कैरेक्टर्स की ही देखने को मिलेगी। अब दोस्तों मैं अगर as an example Tata Tiago लो जो मेरे घर में है, उसकी जो टायर रेटिंग है वो है दोस्तों 175 65 आर 14 और उसके बाद 82 टी। और दोस्तों आपने जनरली टायरों में नोटिस किया होगा कि तीन ही चीजें लिखी रहती है, 165, 75, आर 14, मतलब नंबर्स अलग अलग हो सकते हैं। For Tiago it is 175, Swift लोगे तो आप उसमें जो है 165 सेक्शन के आते हैं, आई ट्वेंटी में 195 सेक्शन के आते हैं। तो गाड़ी के हिसाब से जो है रेटिंग अलग अलग होती है, लेकिन मैं जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल आपको बता रहा हूँ 175, 65, आर 14, यहां तक तो आपने नोटिस करा होगा, लेकिन दोस्तों बाद में जो मैंने 82 टी कहा वो आपने आज तक शायद नोटिस नहीं किया होगा। तो दोस्तों ऐसा इसीलिए क्योंकि दोस्तों एक टायर जो होता है ना उसमें दो जगह पर रेटिंग्स लिखी रहती है। एक जगह पर दोस्तों बड़े बड़े अक्षरों में सिर्फ तीन कैरेक्टर्स होते हैं 175, 65, आर 14। वहीं पर उसके नीचे मतलब उसके अपोजिट साइड में आपको जो है पूरी डिटेल में लिखी लिखी रहती है 175, 65, आर 14, 82 टी, वो आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे होंगे। अब दोस्तों आते हैं मुद्दे की बात में कि इन इन रेटिंग्स का असली मतलब क्या है। अगर मैं दोस्तों बात करूं टियागो की, टियागो के जो टायर सेक्शन है, मतलब ये जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसकी जो विड्थ है वो है दोस्तों 175 यानी 175 mm की। अब दोस्तों हो सकता है आपके पास स्विफ्ट हो तो उसके जो डायमेंशंस है मतलब टायर्स के जो रेटिंग्स है वो है 165 यानी 165 mm की। तो जो पहले कैरेक्टर्स है 175 या फिर 165 या फिर 195 या फिर 205, वो होता है दोस्तों टायर्स के ऊपर का जो विड्थ है जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं वो चीज वो चीज जो है सबसे पहले डिनोट की जाती है। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरे कैरेक्टर की। तो दोस्तों टियागो की जो रेटिंग थी वो थी ये। अब हमने 175 के बारे में तो बात कर लिया, अब बात करते हैं 65 की। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि दोस्तों 65 जो पार्ट है वो है टायर के इस एरिया के डायमेंशन के लिए। अब दोस्तों ये 65 mm का नहीं है, लेकिन दोस्तों इसका जो असली मतलब है वो है कि this is 65% of 175।
समझ में आया? यानी अगर आप स्विफ्ट की बात करोगे उसमें आता है 165/80, तो उसमें जो 80 है वो है 80% ऑफ 165। तो दूसरे जो कैरेक्टर्स है उसका मतलब होता है कि टायर्स के जो रिम होते हैं, रिम और टायर के टॉप में जो डिस्टेंस है उस वो कितना परसेंट है of the top width of the tyre. आप स्क्रीन पर जो है वीडियो देखकर पूरे अच्छी तरह से समझ पा ही रहे होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं आर की, कि आर का मतलब क्या है। अब दोस्तों आप एक चीज नोटिस करिएगा कि ये जो आर है ना, ये सिर्फ आपको गाड़ियों में ज्यादा लिखी हुई मिलेगी, ये आपको मोटरसाइकिल्स या फिर बाइक्स में लिखी हुई नहीं मिलेगी। तो उसके पीछे भी एक अलग कहानी है, वो मैं किसी और दिन बताऊंगा, छोटी सी बात है। लेकिन दोस्तों ये जो आर है इसका मतलब आप समझ सकते हो एक टायर बनाने का तरीका या फिर एक डिजाइन आप समझ सकते हो जिसमें जो है 90 डिग्री पर आ, वो चीजें जो है रखी जाती है। अब ये चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आर का मतलब जानना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ज्यादा इंपॉर्टेंट है बाकी सारे चीजों का जानना। अब अगर मैं दोस्तों बात करूं आर के बाद जो नंबर लिखा रहता है 14 या फिर 15 या 16 या 19, तो दोस्तों उसका मतलब जो है वो है दोस्तों रिम साइज। अब दोस्तों आप स्क्रीन पर देखिए, इसका मतलब जो है टायर, मतलब टायर का डायमीटर नहीं है, इसका मतलब है जो इनर रिंग जो आप देख पा रहे हैं उसका डायमीटर। हम जो कहते हैं 15 इंची के टायर्स लगाने हैं, यानी जो इनर डायमीटर है वो 15 इंची का होगा। I hope it is clear for all now. अब दोस्तों बात करते हैं पांचवें कैरेक्टर की, कि पांचवा जो नंबर लिखा लिखा रहता है उसका असली मतलब क्या है। अब इन केस ऑफ टियागो वो है 82। अब आई ट्वेंटी के टॉप मॉडल में शायद वो 86 आता है, I am not sure. लेकिन दोस्तों ये जो है इसको हम कहते हैं लोड इंडेक्स या फिर वेट इंडेक्स। इसका मतलब ये होता है कि आपका एक टायर कितना वेट बर्दाश्त कर सकता है। अब इसको जो है आप डायरेक्टली नहीं बता सकते, इसके लिए जो है आपको एक चार्ट देखना पड़ता है। दोस्तों आप स्क्रीन पर चार्ट देख पा रहे होंगे जिसमें जो है लिखा हुआ है लोड इंडेक्स 62, 63 से लेकर 83 तक, ये बहुत 100 तक भी हो सकता है। उधर जो है दोस्तों लिखा रहता है कि लोड इन केजी। अब दोस्तों टियागो की जो रेटिंग है वो है दोस्तों 82। तो आप अगर यहाँ 82 देखोगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकोगे 475, यानी दोस्तों एक एक टायर टियागो का 475 केजी तक एब्जॉर्ब या फिर बर्दाश्त कर सकता है। अब दोस्तों वही अगर आई ट्वेंटी की बात करूं उसमें शायद 86 आता है, तो दोस्तों 86 का मतलब होगा 530, यानी एक एक टायर आई ट्वेंटी का 530 किलोग्राम्स तक बर्दाश्त कर सकता है। I hope it is clear. तो इस चीज को आप डायरेक्टली नहीं बता सकते, उसके लिए जो है दोस्तों ये चार्ट देखना बिल्कुल जरूरी है ही है। अब दोस्तों बात करते हैं आखिरी कैरेक्टर की, कि वो जो अल्फाबेट लास्ट में लिखा रहता है उसका असली मतलब क्या है। अब इन केस ऑफ टियागो वो है टी।
अब दोस्तों इसका जो मतलब है ये बेसिकली है स्पीड रेटिंग। अब अभी अभी हमने पिछले वाले में देखा था कि कैसे एक टायर कितना वेट बर्दाश्त कर सकती है, उसके लिए वो रेटिंग थी। अब ये है दोस्तों कि एक टायर कितने स्पीड तक स्टेबल रह सकती है उसकी रेटिंग। अब फॉर टी आप ये चार्ट देख सकते हैं, इसको भी हम बिना चार्ट देखे नहीं बता सकते। ये जो आप चार्ट देख पा रहे होंगे इसमें जो है दोस्तों टी के लिए है 190, यानी टियागो का एक एक टायर 190 किलोमीटर पर आवर तक स्टेबल रहेगा। उसके ऊपर भी रह सकता है लेकिन दोस्तों उसकी कोई गारंटी नहीं है, 190 तक स्टेबल रहेगा ही रहेगा। वही अगर आप दोस्तों देखोगे तो ये बी से शुरू होकर बिल्कुल जेड आर तक है, लेकिन दोस्तों ज्यादातर गाड़ियों में जो है आप एल से शुरू हुआ देखेंगे कि एल से जो है ये चीज शुरू हो जाती है। तो लास्ट वाला जो था वो है स्पीड रेटिंग के लिए। अब दोस्तों एक बार फिर से स्टेप रिकैप करते हैं। पहला जो होता है 175 या फिर 165, वो होती है दोस्तों टायर के ऊपर की विड्थ की वो कितनी चौड़ी है। उसके बाद दोस्तों जो होता है 65 या फिर 75 या फिर 80, वो होती है दोस्तों नीचे के रिम से लेकर ऊपर के टायर के सरफेस तक के बीच का जो गैप है वो कितना परसेंट है of the width of the tyre. तो मुझे लगता है ये आप समझ गए होंगे। उसके बाद दोस्तों होता है आर. आर का मतलब होता है रेडियल। आप समझ सकते हो कि ये एक टायर बनाने का तरीका, हाँ आप ऐसे ही समझ सकते हो। उसके बाद दोस्तों होता है 14। 14 का मतलब होता है दोस्तों जो इनर डायमीटर है या फिर जो रिम साइज है वो कितनी होगी। उसके बाद दोस्तों जो होता है 175, 65, आर 14, 82 या, या फिर जिसको हम वेट इंडेक्स कहते हैं। तो दोस्तों वो होता है कि एक एक टायर कितना वेट बर्दाश्त कर सकता है फॉर इट्स ओन। और फिर जो लास्ट कैरेक्टर है वो है दोस्तों स्पीड रेटिंग, यानी आपका टायर जो है कितने स्पीड तक स्टेबल रहेगा। तो दोस्तों होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक करें, नहीं लगा तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन डिसलाइक करते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपने वीडियो को क्यों डिसलाइक किया। बाकी आप अगले वीडियो तक हेलमेट पहने, सीट बेल्ट पहने, अपनी फैमिली को भी थोड़ा सा टाइम दे, एम्बुलेंस को रास्ते में साइड दे। वंदे मातरम, भारत माता की जय।